मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 8 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है भाद्रपद का, तिथि शुक्ल पक्ष की दशमी की तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है मूल, योग है आयुष्मान और करण है तैतिल। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को आज अपने खर्चों को नियंत्रित रखना पड़ेगा। मौज मस्ती में बहुत ज़्यादा आज खर्च हो सकता है। माँ लक्ष्मी को दूध से बना हुआ कोई भी नैवेद्य आज भोग समर्पित करना चाहिए। इन्वेस्टमेंट से भी आपको बचना होगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज परिवार से, अपने घर से दूर जाकर के रहने की स्थिति बनती है, जिससे आपको इस यात्रा से आपको अपने व्यापार में कोई बड़ा लाभ मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी होगी। तो लक्ष्मी चालीसा, श्री सूक्त आदि का पाठ आप कर सकते हैं। आज की तिथि में वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार वृद्धि और पारिवारिक सौहार्द हेतु किया गया परिश्रम आज सार्थक रहने वाला है। कनक धारा स्त्रोत का पाठ करेंगे तो आपको फायदा अच्छा मिलेगा। धन का व्यय करने से आप बचें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए यह समय आपके पक्ष में है। विदेश से अच्छा समाचार इस दौरान आप प्राप्त कर सकते हैं। भगवान गणेश की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी रहने वाली है। हरे रंग का रुमाल आपको अपने पास रखना चाहिए। वाणी पर नियंत्रण किसी भी स्थिति में आप न खोएं। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए संतान के जिद्दी स्वभाव से आज संतान के भविष्य की चिंता आपको परेशान कर सकती है। गाय को सरसों का तेल लगा करके रोटी आपको जरूर खिलाना चाहिए। बड़े बुजुर्गों का दिल आप बिल्कुल भी न दुखाएं। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आज अचानक आपको आर्थिक लाभ प्राप्ति का योग बनेगा। वट वृक्ष के पत्ते पर कुमकुम से स्वास्तिक बना करके उस पर साबुत चावल और एक साबुत सुपारी रख करके, यानी साबुत चावल से मतलब अक्षत से है, बिना टूटे हुए चावलों से, उसके साथ एक साबुत सुपारी रख करके माँ लक्ष्मी के चरणों में अगर आप लक्ष्मी मंदिर में रख करके आते हैं, घर के आसपास कोई लक्ष्मी मंदिर नहीं है, घर में ही ये टोटका करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। घर आए हुए व्यक्ति को खाली हाथ विदा न करें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज प्रयास करने से आप अपना रुका हुआ धन वापस प्राप्त कर सकते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए धनदा स्त्रोत का पाठ आपको करना चाहिए, बहुत आशातीत सफलता मिलेगी। धैर्य किसी भी स्थिति में आप न खोएं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए राजनीतिक दिशा में किए जा रहे प्रयास सफल सिद्ध होने वाले हैं। भगवान श्री कृष्ण की तस्वीर या मूर्ति के सम्मुख ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, तुलसी की माला से जाप करें और वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें तो दिन अच्छा बीतेगा।
धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों को क्रोध को नियंत्रण में रखना होगा। भाई या पड़ोसी से वैचारिक मतभेद जो है वो लड़ाई झगड़े के स्तर पर बढ़ सकता है, तो ऐसी स्थिति में अपने गुस्से को आपको कंट्रोल रखना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी को रुपए पैसे उधार देने से आज बचें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए धार्मिक प्रवृत्ति में वृद्धि होगी, रुके हुए कार्य सिद्ध होंगे। ऋणहर्ता मंगल स्त्रोत का पाठ करते हैं तो आपको फायदा बहुत अच्छा मिलेगा। क्रोध करने से बचना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए ससुराल पक्ष से आज आपको बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। व्यापारिक चिंताएं दूर रहेंगी। पशु पक्षियों को गुड़ के साथ सतंजा डालना आपको बहुत अच्छा लाभ देगा। साथ ही साथ शनि भार्या स्त्रोत का पाठ आपको जरूर करना चाहिए। भाई बंधु से वाद विवाद करने से आप बचें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य का दबाव आज बहुत अधिक रहने वाला है। व्यर्थ की भागदौड़, तनाव, चिंता आज आपको मिल सकती है। इससे मुक्ति के लिए आपको आ, मछलियों को मिश्री युक्त उबले चावल देने चाहिए और किसी खुले स्थान पर आ, आटे में कुछ मीठा मिला करके, चीनी या शक्कर मिला करके पेड़ के नीचे वगैरह डालना चाहिए, जिससे चींटियों को भोजन प्राप्त हो। तो आज मछलियों को और चींटियों को भोजन आपको अपने तरफ से कराना चाहिए। किसी भी तरीके का तनाव लेने से आप बचें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, और आज के महा उपाय में मैं आपको देवी दुर्गा की साधना का एक ऐसा मंत्र बताने जा रहा हूं। इस मंत्र को करने से किसी भी तरीके का कर्ज हो, किसी भी तरीके का मर्ज, यानी अगर बीमारी हो, रोग हो, तो ये चमत्कारी दुर्गा मंत्र तुरंत इस समस्या से आपको मुक्ति दिला सकता है। यानी शारीरिक रोग व्याधि हो या आर्थिक कष्ट हो, कर्ज की स्थिति हो, उससे मुक्ति के लिए ये 8 अक्षरी चमत्कारी दुर्गा मंत्र आपके लिए रामबाण सिद्ध हो सकता है। तो आइए जानते हैं क्या है ये मंत्र और क्या है इस मंत्र की पूरी विधि। दुर्गा उपासना भक्ति के साथ ऐसी शक्ति देने वाली मानी गई है जो दुर्गति करने वाले तमाम बुरे विचार, दुर्गुण या दोषों का शमन करती है। इसीलिए देवी दुर्गा को दुर्गति नाशिनी भी शास्त्रों में कहा गया है। शास्त्रों में बदहाली से बचने के लिए माता दुर्गा की उपासना के लिए 8 अक्षरों का एक बहुत ही दिव्य, बहुत ही अद्भुत मंत्र भी बताया गया है। इस मंत्र की अचूक शक्ति से रोग, कर्ज, शत्रु बाधा समाप्त होकर के वाक सिद्धि, संतान की प्राप्ति, आपको अपने काम में, व्यापार में, जीवन के ध्येय को प्राप्त करने में बड़ी सफलता, इसके अलावा सांसारिक इच्छाएं पूरी करने वाला यह मंत्र माना जाता है। और इस मंत्र को पूजा करने का, इस मंत्र से देवी दुर्गा की पूजा करने का और इस मंत्र को सिद्ध करने की क्या विधि हो, उसको समझना, उसको जानना बहुत जरूरी है।
तो करना क्या होता है, शुक्रवार या नियमित रूप से माता दुर्गा की प्रतिमा या तस्वीर को लाल पूजा सामग्री, खासतौर पर लाल फूल और लाल प्रसाद, लाल भोग जो है, लाल पेड़ा वगैरह, इसका भोग समर्पित करके स्फटिक की माला से इस मंत्र को कम से कम आपको एक माला यानी 108 बार नियमित रूप से करना है। जो लोग नियमित रूप से इस मंत्र को करना चाहते हैं वो किसी भी शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार से आरंभ करके लगातार कर सकते हैं, जब तक आपको आपके काम में, आपके लक्ष्य में सफलता ना मिल जाए। और अगर आप इसका कुछ जाप की कुछ नियम का पालन करना चाहते हैं तो ऐसे में संकल्प लेकर के अगर आप करना चाहते हैं तो 45 दिन या 90 दिन का संकल्प लेकर के कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसको अनवरत जो है लगातार करते रह सकते हैं आपके अपने स्वयं के कल्याण के लिए, अपने परिवार के उद्धार के लिए। और अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि सिर्फ हफ्ते हफ्ते करे तो वो शुक्रवार के शुक्रवार इस मंत्र को कर सकता है। वो मंत्र आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। ये दिव्य, ये चमत्कारी, ये रामबाण मंत्र है। ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। फिर से समझ लीजिए, ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। ये मंत्र आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। इस मंत्र को स्फटिक की माला से कम से कम 108 बार आपको नियमित जाप करना है। अगर आपकी श्रद्धा ज़्यादा है, आप चाहते हैं इस मंत्र का प्रयोग ज़्यादा बार करना, तो ऐसे में आप जितना भी संकल्प पहले दिन लेते हैं, जितना भी जाप आप पहले दिन करते हैं, उदाहरण के लिए अगर आपने 3 माला जाप किया, 5 माला किया या 11 माला किया, तो फिर आपको वही क्रम रखना होगा। मंत्र जाप का ये नियम है कि आपने एक बार जितना कर लिया या जितना बढ़ा दिया, फिर आप उससे कम नहीं कर सकते। आप ऐसा नहीं कर सकते कि एक दिन शौक शौक में आपने 3 माला, 5 माला या 11 माला कर ली और नेक्स्ट डे आपको थोड़ा वो भारी पड़ता है तो आप सोचते हैं कि आज समय कम है या बहुत ज़्यादा इसमें टाइम लगता है तो ऐसे में हम एक माला कर लें, तो ऐसा संभव नहीं है। अगर आपने 3 माला की है तो आप कम से कम 3 माला करेंगे, उससे बढ़ा सकते हैं, कम नहीं कर सकते। अगर आप उससे ज़्यादा बढ़ाएंगे तो फिर अगर आप 3 से 5 माला करते हैं तो नेक्स्ट डे आप फिर 5 माला से 3 माला पे नहीं आएंगे, फिर आपको 5 माला कम से कम करनी होगी। आप बढ़ा सकते हैं, 5 से 7 कर सकते हैं, 11 कर सकते हैं, फिर 5 से 3 या 1 नहीं कर सकते। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये जो उपाय है ये आपके कष्टों को दूर करने में निश्चित तौर पर रामबाण सिद्ध होगा, आपकी सहायता अवश्य करेगा। देवी दुर्गा का यह चमत्कारी मंत्र है और सदियों से इसका लाभ जो है हमारे बड़े बुजुर्गों ने, ऋषि मुनियों ने, तपस्वियों ने लिया है, तो इसका आप भी लाभ लीजिए। आप सभी से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। नमस्कार।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।